हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे my Father's Moon, जिसे लिखा था Elizabeth Jolley ने। Elizabeth Jolley ने इसमें एक इंग्लैंड की एक नर्स की कहानी बताई है। ये कहानी वर्ल्ड वॉर टू की है और इसमें वीरा नाम की नर्स की कहानी दिखाई गई है। वीरा जो कि एक नर्स होती है, उसका एक बेबी होता है और उसका एक फ्रेंड भी होता है जिसका नाम होता है रैमस्टन। वीरा के पेरेंट्स उसे कभी नहीं समझते थे, इसलिए वो अधिकतर अपने बेबी और अपने फ्रेंड्स के साथ ही हॉस्पिटल में नर्स का काम कर रही थी। उसके हॉस्पिटल का नाम था सेबी हॉस्पिटल। तो इंग्लैंड के इस नर्स वीरा की कहानी इसमें हम जानेंगे इस नॉवल में। तो आइए दोस्तों पढ़ते हैं my Father's Moon. पर इससे पहले हम Elizabeth Jolley के बारे में जान लेते हैं। Elizabeth Jolley, जिसका जन्म हुआ था 4 जून 1923 यूनाइटेड किंगडम में और इनकी डेथ हो गई 13 फरवरी 2007 ऑस्ट्रेलिया में। इन्हें अवार्ड मिला था माइल्स फ्रैंकलिन अवार्ड। इनके बच्चे थे Sarah Jolley, Ruth Jolley, Richard Jolley. इनके स्पाउस थे लियोनार्ड जॉले। इन्हें मूवी में भी काम मिला था the whale, the last crop. तो ये थी दोस्तों Elizabeth Jolley. आइए अब नॉवेल की ये नॉवेल स्टोरी अगर आपको अच्छी लगेगी तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें दोस्तों। आइए शुरू करते हैं स्टोरी। कहानी की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है कि वीरा एक नर्स है जो कि अपने बेटी के साथ अपने पेरेंट्स के घर में रहा करती थी, यानी अपने माता-पिता के घर में। वीरा एक सहानुभूति बेचारी महिला नहीं है, इससे पूरी तरह हम नकार भी नहीं सकते कि वो है या नहीं भी है, यानी उसे आप बेचारी के रूप में ना देखें क्योंकि वो एक इंडिपेंडेंट लेडी थी। वीरा जो थी वो नर्स का काम एक बोर्डिंग स्कूल में किया करती थी, पर वहाँ भी लोग उसका पीछा नहीं छोड़ते, यानी बुरे लोग। वीरा जब बोर्डिंग स्कूल में काम करने जाती तो कुछ बुरे और करप्टेड लोग उसका अकेलेपन का फ़ायदा उठाते थे, पर वो अब फंस चुकी थी क्योंकि उसने खुद ही चुना था इस काम को, इसलिए वो वहाँ से भाग भी नहीं सकती थी। अब वो वहाँ से क्यों नहीं भाग सकती थी, इसका हमें पता चलता है जब वो फ्लैशबैक में जाती है, उस वक्त में जब चल रहा था वर्ल्ड वॉर टू। वह उस वक्त एक नर्स थी और वो घायल सैनिकों की मदद किया करती थी। उसी वक्त एक घायल सैनिक उसके पास आता है और उसका एक आंख डैमेज था, उससे बहुत ही ज़्यादा गंध आ रही थी।
और वो अपना एक आँख बंद भी नहीं कर पा रहा था। पर वीरा अपना काम करती है उसे ठीक करने। उसे ठीक करने के बाद वीरा उसकी हालत को देखकर अजीब महसूस करती है। वो उसे भूल नहीं पा रही थी कि उसका हालत कितना बुरा था। और इस चीज़ को भुलाने के लिए वह अपनी दोस्त के पास जाया करती थी और वो उससे प्यार भी किया करती थी। यानी कि वेरा जो थी वो लेस्बियन थी, पर ये राज वो सबसे छिपाना चाहती थी और वो इसमें कामयाब भी थी। कोई नहीं जानता था कि वेरा एक लेस्बियन है और एक लड़की से ही प्यार करती है, जिसके पास वो अक्सर जाया करती थी। और ये सब दृश्य जो भी वो नर्स में देखती थी वो उसे भुलाने में मदद करती थी, यानी उसका प्यार उससे ये सब भुलाने में मदद करता था। कभी-कभी वो बुक्स पढ़ती थी और म्यूज़िक भी सुना करती थी, जिससे उसे हॉस्पिटल के जो घिनौने दृश्य हैं, महक है, उससे वो छुटकारा पा सके और उसके माइंड को थोड़ा रिलैक्सेशन मिल सके, हल्का आराम मिल सके। क्योंकि उस वक्त वर्ल्ड वॉर टू चल रहा था और कई लोग, कई सैनिक घायल होकर वीरा की हॉस्पिटल या उसके पास आया करते थे ट्रीटमेंट। वो ये दोनों चीज़ें कर लेती थी तो उसे ऐसा महसूस होता था कि वो अपने पार्टनर के साथ दोनों आसमानों को एक हाथ में पकड़ी हुई है और वो इंडिपेंडेंट इन चीज़ों से काफ़ी ज़्यादा खुश है अपनी ज़िंदगी से। पर जब भी वह सैनिकों का हेल्प करने जाती है और वहाँ कोई भी दृश्य देखती है तो उसे बहुत अजीब लगता है। और इसी बीच एंट्री होती है मेल्टकाफ की और उनकी वाइफ मेगडा की, जो वेरा को देखते हैं और उससे कहते हैं कि तुम हमारे घर में रहो, और वो उसे अपने घर ले जाते हैं। वहाँ पे वेरा इन दोनों के देखरेख में रहती है। एक दिन वीरा और मेटकाफ घर में अकेले रहते हैं और उसी वक्त उनका अफेयर स्टार्ट हो जाता है। वो लोग दोनों छुप छुप कर मिला करते थे। मैगडा को इसके बारे में कुछ भी पता नहीं था और इसी बीच वेरा जो होती है वो प्रेग्नेंट हो जाती है, क्योंकि वेरा एक लेस्बियन थी, बट मेटकाफ उस पर काफ़ी ज़्यादा प्रभावित था और उससे बहुत प्यार करता था और उससे प्यार में एक बच्चा भी हो जाता है वीरा को, पर वीरा उससे शादी नहीं करती है और वह अनमैरिड यानी बिन ब्याही माँ बन जाती है।
जब वो जानती है कि वो माँ बनने वाली है तब वो काफ़ी डर जाती है और मून की ओर देखकर अपने पिता को याद करती है। और यहीं से वह अपने बचपन में चली जाती है और वो याद करती थी कि ये जो मून है वो मेरे फादर का है। ऐसा वो इसलिए कहती है क्योंकि उसके पिता उसे बचपन में बताया करते थे कि ये चाँद तुम्हारे पापा का है। और यहीं से ये टाइटल हुआ है इस स्टोरी का, my Father's Moon. अपने बचपन के दिनों में खोकर वो हमेशा अकेला रहने लगी थी और इसके बाद वो डॉक्टर मेटकाफ के घर को भी छोड़ देती है। कहानी प्रेजेंट में आती है, जहाँ से वो सोच रही होती है अपने पास्ट के बारे में कि कैसे वो एक हॉस्पिटल से इस बोर्डिंग स्कूल में पहुँच गई। वीरा फिर सोचती है कि क्या मैंने सही फैसला लिया और अब मेरी ज़िंदगी बस इतनी सी है कि मैं अपने पेरेंट्स के घर में रहती हूँ और यहाँ पे बोर्डिंग स्कूल आती हूँ। मैं एक बिन ब्याही माँ हूँ। इस लोनलीनेस में भी वह खुश है क्योंकि उसके पिता चाँद को दिखाकर कहा करते थे कि इस चाँद को देखना, जब भी मैं ये चाँद तुम्हें दिखेगा तब ये सोचना कि मैं तुम्हारे साथ हूँ, क्योंकि ये मून तुम्हारे फादर का है, इसलिए वो कहती थी my Father's Moon. पर इस बार कुछ अनोखा हुआ। वह उस चाँद को देख करके अपने पिता को नहीं बल्कि अपने दोस्त विंस्टन को याद करती है और उस प्यार को याद करती है जिसे जिसे वो बेहद प्यार करती थी, यानी जिससे वो लेस्बियन कहलाई थी। उस नर्स का नाम था ट्रेनी, जिसके साथ वो प्यार में पड़ी थी और लेस्बियन कहलाई थी। वीरा इसी तरह अपना ज़िंदगी बिता रही होती है। वो समाज के दबाव में गालियाँ भी सुनती है, पर वो अब खुश है क्योंकि वो इंडिपेंडेंट लड़की है। पर एक दिन ये दिखाया जाता है कि जब वो अपने नर्स का काम कर रही होती है, वहाँ पे मॉर्फन प्रोग्रेस से लोग आते हैं, यानी एक शोकपूर्ण जुलूस हो रहा था, वहाँ से कुछ लोगों को लाया जाता है जो लोग काफ़ी ज़्यादा घायल होते हैं और उन्हें यहाँ ट्रीटमेंट के लिए लाया जाता है। वीरा भी उनका ट्रीटमेंट कर रही होती है। तभी वहाँ पे कुछ डॉक्टर्स देखते हैं कि एक सैनिक के पाँव से घाव में कुछ कीड़े थे, वो निकलकर फर्श में फैल जाते हैं वहाँ पे और वो काफ़ी घिनौने थे। पर इस बार वीरा नहीं डरी और उसे वो दृश्य ज़रा भी परेशान नहीं किया, क्योंकि अब वो ब्रेव भी हो गई थी। और यही थी दोस्तों कहानी my Father's Moon, जिसमें हमने वीरा की कहानी देखी।
कहानी में हमें यह जानने को मिला कि किस तरह वीरा के साथ कई लोगों ने धोखा किया। वो पहले कमज़ोर नर्स थी और उसे कुछ दृश्य विचलित करते थे, घाव वगैरह। तो उसने एक लेस्बियन प्यार किया, भले ही छुप छुप कर किया, पर वो उस डॉक्टर से तो अच्छा ही था जो कि शादीशुदा होते हुए भी वीरा को प्रेग्नेंट कर देता है और फिर छोड़ देता है और उसके साथ रूड व्यवहार भी किया करता था। अब वीरा अकेले रहा करती है और अपने बच्चे के साथ अपने फादर के घर में रहा करती है और अपने फादर को याद किया कर और मून को देखकर वो अपने फादर को याद करती है और कहती है my Father's Moon. लोगों का कहना है कि Elizabeth Jolley ने इसमें अपनी ही सेमी बायोग्राफी दिखाई है, यानी वो उन्हीं की कहानी है। आपको क्या लगता है, आप कमेंट सेक्शन में बताएँ।